Welcome परिवार, कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब लोग अच्छे होंगे। अभी मैं उठ गई हूँ, सब उठ गए हैं और बज रहे हैं 9:30। और आज है पहला दिन ऋषिकेश में। मेरी आवाज़ ख़राब हो गई है। और ये देखिए अभी तो फ़ोन में अंकिता वॉशरूम में। हम लोग आए थे रात में और 12:30 बजे पहुँचे थे और फिर 1 बजे तक खाना खाया था और फिर जाके आए और तीनों पड़ गए, सो गए। बस चलिए देखते हैं बाहर कैसा नज़ारा हो रहा है। कल बारिश हो रही थी रात में और ऋषिकेश में पहली बार आई हूँ तो अलग एक्सपीरियंस रहेगा। तो यहाँ की सारी वीडियोस मैं आपको दिखाऊंगी। चलिए।
तो दोस्तों सुबह का वक्त है, हम लोग निकल गए हैं चाय नाश्ता करने के लिए और एक कैफ़े दिखा पर यहाँ पे कुछ जमा नहीं, तो हमें एक जगह चाय मिल रही थी। हमने सोचा चलो वहाँ जाके चाय पी जाए क्योंकि वहाँ पे काफ़ी भीड़ लगी हुई थी। सबसे अच्छी बात है कि धूप नहीं निकली हुई है, तो आज की पूरी ट्रिप में बहुत मज़ा आने वाला है। देखिए बादल कैसे हैं, यहाँ के स्ट्रीट डॉग देखिए कैसे होते हैं बालों वाले। और ये रही हमारी चाय की दुकान। यहाँ पे लोग पराठे वगैरह भी खा रहे थे, लेकिन भीड़ इतनी ज़्यादा थी कि हमने बस चाय लिया और फिर हम दूसरी जगह के लिए निकल गए। तो ऐसी हो रही मेरी हालत, अभी मैं रेडी नहीं हुई हूँ। और ये देखिए आगे हमारी चाय अच्छी थी और पराठे भी अच्छे दिख रहे थे, पर हमें लगा कि बहुत ज़्यादा भीड़ है तो हम फिर दूसरी जगह आ गए। देखिए यहाँ एक होटल के सामने एक रेस्टोरेंट था, वहाँ पे हम आ गए और आलू का पराठा जो हमने ऑर्डर किया तो पता चला कैसा पराठा आया है। वो आया है तंदूरी पराठा। बहुत सारे लोगों को पसंद होगा पर मुझे नॉर्मल पराठा पसंद है। पंकज ने ऑर्डर किए थे छोले भटूरे। देखिए कितने चाव से छोले भटूरे खा रहा है ये। <laughs> तो जो लोग मेरे व्लॉग्स देखते हैं उन्हें तो मालूम ही होगा कि मैं चाय की कितनी ज़्यादा शौकीन हूँ। मैं दिन में 3 से 4 बार चाय पीती हूँ। तो अभी हम जब दूसरी जगह बैठे तो मैंने फिर से चाय मंगाई और मैंने चाय पी। यहाँ की चाय भी काफ़ी अच्छी थी।
निकल रहे हैं यहाँ से और अभी आज मैंने पहना कुर्ता। तो दोस्तों अभी हम आ गए हैं होटल से बाहर और हम कहाँ जाने वाले हैं?
राम झूला।
राम झूला जाएंगे, वहाँ पार्किंग करेंगे और फिर घूमेंगे और फिर लक्ष्मण झूला और जो भी होगा आगे दिखा देंगे। तो दोस्तों हमारे ऋषिकेश की जर्नी अब स्टार्ट हुई है, असली जर्नी अब स्टार्ट हुई है, क्योंकि सबसे बड़ा पेन यहाँ पर है पार्किंग करने का। ऋषिकेश में इस समय बहुत ज़्यादा भीड़ थी, बहुत ज़्यादा, ऐसा लग रहा था कि पूरा दिल्ली आ गया है ऋषिकेश। यहाँ पे रोड आपको बहुत छोटी छोटी मिलेंगी, तो आप रोड के किनारे अपनी गाड़ी खड़ी नहीं कर सकते हैं। जहाँ पार्किंग होगी वहीं आपको खड़ी करनी होगी। मोस्टली लोग क्या करते हैं, पार्किंग में जाके गाड़ी खड़ी कर देते हैं और फिर स्कूटी हायर करके फिर उससे पूरा ऋषिकेश घूमते हैं। बहुत सारे लोग कैंपिंग करने चले जाते हैं जहाँ पे बहुत सारे एक्टिविटीज़ होती है और वहीं पर पार्क भी कर देते हैं और बाकी फिर पैदल पैदल जाते हैं। तो हम अभी निकले हैं पार्किंग करने के लिए। अंकिता की एक फ्रेंड भी हमें मिलने वाली है, वो यहीं रहती है ऋषिकेश में। तो उसने कहा कि हम राम झूला पे पार्किंग है, बहुत बड़ी पार्किंग है, हम वहाँ पार्क कर सकते हैं। राम झूला की पार्किंग ढूंढते ढूंढते हम काफ़ी ऊंचाई पे चले गए और फिर चलते ही चले गए, चलते ही चले गए। पता चला दूसरे साइड से जो लोग आ रहे थे बहुत लंबा जाम लगा हुआ था जो रिटर्न आ रहे थे। वैसे तो मेन एरिया की जो रोड है वो ठीक ठीक है, लेकिन अगर आप गलियों वलियों में जाएंगे तो अगर आपको गाड़ी सही से चलानी नहीं आती है तो मत चलाइएगा, किसी को हायर कर लीजिएगा। ऋषिकेश में बहुत सारी घूमने की जगह है, आप कम से कम 2 दिन का प्लान तो करके आइए, क्योंकि यहाँ पे कई सारी नेचुरल जगहें हैं और साथ ही साथ अगर आपको नेशनल पार्क भी जाना है तो उसमें तो आपको समय लगेगा, इसलिए मैं आपको 2 दिन का बोल रही हूँ।
चार धाम यात्रा करना है।
एक्चुअली जब हम पार्क करने जा रहे थे तो एक छोटा रास्ता था जिसे पुलिस ने बंद कर रखा था, और फिर उन्होंने घूम कर आने को कहा था और हम घूमते ही रह गए, घूमते ही रह गए और बहुत सारे लोग ऐसे घूमते ही रह जा रहे थे। तो सबसे पहली पार्किंग जो हमें पड़ी थी, हमने लास्ट में घुमा फिरा के 1 घंटा वहीं पर पार्क किया। ये जो लंबा जाम आपको दिख रहा है ये पार्किंग का जाम है और इन सबको घुमा के पुलिस ने बोला है कि उधर से घूम कर आओ, जिसके चक्कर में ये लंबी लाइन लगी हुई है। राम झूला के लिए जो पार्किंग के लिए रास्ता जा रहा था वहाँ पे पुलिस ने बंद कर दिया था रास्ता। मुझे इसलिए पता है क्योंकि हम लोग घूम फिर के इसी लाइन में हम भी आए थे, लेकिन फिर हमने शॉर्टकट अपनाया था इसमें। तो दोस्तों अगर आपको गाड़ी अच्छे से चलानी आती तभी ऋषिकेश में गाड़ी चलाइए। जो रास्ता है ये बड़ा ही ख़तरनाक मोड़ था, इसको अगर किसी को अच्छे से गाड़ी चलानी नहीं आती वो इस मोड़ पे फिसल सकता है, गाड़ी का एक्सीडेंट हो सकता है। तो इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप किसी को ऐसे को साथ में लाइए जिसको अच्छे से चलानी आती हो, या फिर अगर आपको अच्छे से चलानी आती तभी चलाइए, क्योंकि ये पहाड़ी इलाका है। प्लेन में तो आप अच्छे से चला लेंगे, पहाड़ी इलाका थोड़ा अलग हो जाता है। काफ़ी लंबा समय हो गया हमें पार्किंग करने में, जो कि ज़्यादा दूरी पे नहीं थी, सिर्फ रास्ता बंद करने की वजह से हमारा काफ़ी समय बर्बाद हुआ।
सिक्योरिटी वाले के सामने बैठा है कि नहीं बैठा है?
तो पार्किंग की यहाँ पे बहुत ज़्यादा झंझट है, क्योंकि बहुत सारे, बहुत सारे लोग आए हुए थे ऋषिकेश, और मे बी हम लोग
राम झूला कार पार्किंग 500 मीटर है।
यहाँ पे मेरे लिए छोड़ देंगे, बाकी हर जगह बैठेंगे।
वीकेंड पे आए हैं तो वीकेंड पे तो बहुत ज़्यादा भीड़ थी। बहुत ही अजीब सी बात है कि मैं दिल्ली में इतने सालों रही हूँ, उसके बावजूद अपनी लाइफ में मैं अब पहली बार जा रही हूँ
अब दिल्ली निकलने के समय लेंगे, है ना, गाड़ी। हाँ, स्कूटी खुली रहती है हमेशा। स्कूटी हायर करनी है,
पैदल चलो 10-20 किलोमीटर।
ऋषिकेश। हरिद्वार मैं गई हूँ गंगा घाट पर, लेकिन तब मैं मम्मी के लिए पूजा कराने गई थी और पूजा कराने के बाद वहाँ से मैं वापस चली गई थी दिल्ली।
बिना लाइसेंस जाना था ना इसलिए।
तब मैं दिल्ली में रहा करती थी। बाकी दूसरी बार मैं तब गई थी गंगा घाट पे जब कानपुर में गए थे, जब पापा का विसर्जन करने गए थे। अब पहली बार मैं ऐसे ही गई हूँ दर्शन करने के पर्पज़ से, घूमने के पर्पज़ से, कि गंगा जी में डुबकी लगा कर आऊँगी।
तो दोस्तों अभी हम बड़ी मुश्किल से पूरा राउंड राउंड घूम के अभी यहाँ पे एक पार्किंग मिली है, यहीं पे खड़ा कर दिया। लोग अभी भी पार्किंग ढूंढ रहे हैं आगे, जहाँ पे राम झूला की पार्किंग थी वहाँ पे बंद करके रखा हुआ है। तो देख कर आना, बहुत लंबी लाइन थी, वो तो देखी ही होगी आपने। बाकी चलिए देखते हैं यहाँ से कैसे निकलेंगे। अब यहाँ पे रख दिया है 12 बजे तक के लिए। पंकज, ए पंकज,
अभी तक कमेटी
वाह अच्छा वीडियो आ रहा है देखो। <laughs> तो अंकिता ऋषिकेश पहले आ चुकी है, मैं पहली बार आई हूँ। पंकज तुम
फर्स्ट टाइम
फर्स्ट टाइम है।
लग रहा है छात्र संघ के नेता लग रहे हैं।
सामने पहाड़ है।
सिंह की धाड़ है।
<laughs> अच्छी बात है कि धूप नहीं निकली हुई है, अदरवाइज मेरा मूड ऑफ हो जाता, गर्मी तगड़ी हो जाती है। हवा चल रही है, देखिए कैसे रास्ते से जा रही हूँ।
ये तो रूट फॉलो करना पड़ेगा।
हाँ अब इधर से कोई रास्ता नहीं है।
तो पार्किंग से होकर ये रास्ता जा रहा था राम झूला की तरफ। हम लोग बहुत ज़्यादा घूम कर गए थे, मेन रोड से जाते तो एकदम बगल में था ये रास्ता। वीडियो काफ़ी अच्छी आ रही थी, एक तो धूप नहीं थी, मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था क्योंकि अभी ट्रिप की शुरुआत हुई थी। अभी तो थकावट बहुत ज़्यादा होने वाली थी क्योंकि आज के दिन हमारा 17,000 स्टेप्स कंप्लीट हुए थे। बहुत सारे लोग यहाँ से गाड़ी निकाल के राम झूला की तरफ लेकर जा रहे थे, जो कि यहाँ से दूर नहीं था। एक बात आपको बता दूँ, धूप तो हल्की हल्की धूप थी लेकिन गर्मी बहुत ज़्यादा थी। तो हमने सोचा कि चलो गन्ने का जूस पिया जाए, जो कि रास्ते में मिल रहा था जैसे हम लोग मेन रोड पर आए। हरिद्वार आए तो मैं आपको बता दूं, हरिद्वार या फिर ऋषिकेश आए तो मैं आपको बता दूं, पहाड़ों पर सन टैन बहुत ज़्यादा होता है, तो आप अपनी सनस्क्रीन रख कर लाइए। कहीं भी निकल रहे हैं सनस्क्रीन लगा कर ही निकलिए, वरना आपको बहुत गंदी वाली टैनिंग होगी।
गए थे तपोवन। हाँ, रामझूला पार्किंग सामने।
ये तो बहुत बड़ा मिस्टेक हो गया।
देख रही हो, रामझूला पार्किंग सामने है।
हाँ, स्काई कैफे धूप की वजह से डाला है। और मैं बता दूं, पार्किंग के बाद सीधा पैदल चलने का वो है, और बहुत सारे लोग स्कूटी लेके टहल रहे हैं, तो आप स्कूटी भी ले सकते हैं अगर पैदल नहीं चल सकते, वरना पैदल चलिए।
तो बस सामने जो गेट दिख रहा है उससे अंदर जाकर राम झूला मिलेगा और इधर से घाट वाट स्टार्ट हो जाएगी। तो हम आ पहुँचे हैं राम झूला पार्किंग, यही है पार्किंग, और यहीं पे सब लोग पार्क कर देते हैं और इधर से पैदल पैदल निकल चलते हैं घाट की तरफ राम झूला से होते हुए।
ये है राम झूला पार्किंग, जो कि मिलना बहुत ही मुश्किल था उस समय।
अगर आप यहाँ पर पहुँच गए हैं तो ये मत समझिए कि आपका सफ़र ख़त्म हो गया है, अभी आपको बहुत ज़्यादा पैदल चलना है। तो जिनको पैदल चलने में दिक्कत होती है वो लोग स्कूटी ले सकते हैं। स्कूटी लेके राम झूला से भी आप पूरी गलियों गलियों में इधर उधर घूम सकते हैं। देखिए कोई लेके जा रहा है स्कूटी। तो यहाँ से मार्केट स्टार्ट हो जाएगी, तो मार्केट से आप कुछ कुछ चीज़ें ले सकते हैं, बहुत सारी सजावट के सामान होंगे और सुवेनियर ले सकते हैं।
पूरी मार्केट है शिमला, देख के मॉल रोड जैसा लग रहा है।
यादगार के तौर पे आप फ्रिज मैग्नेट ले सकते हैं या फिर छोटे छोटे शो पीस आते हैं वो ले सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए जो टी शर्ट है ये काफ़ी चलन में है।
इधर से खाने
यहाँ आप चल रहे हैं तो बच बचा के चलिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे गाय बैल रास्ते में आपको मिलेंगे, पीछे से आ रहे होंगे, कहीं कहीं से भी आ जाएंगे, आपको पता नहीं चलेगा। सनस्क्रीन के साथ साथ पानी की बॉटल रख लीजिए और साथ ही साथ एक स्टोल भी रख लीजिए, क्योंकि गर्मी बहुत तगड़ी थी। अब पता नहीं आप कौन से सीज़न में जाएं, अगर आप बारिश के मौसम में जाएंगे तो शायद आपको उतनी गर्मी ना लगे। जो हल्की फुल्की धूप हो रही थी उससे शायद गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी। मैंने तो ओढ़ रखा था, अंकिता ने नहीं ओढ़ रखा था, इसलिए वो बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो गई थी। मैं नहीं हुई थी क्योंकि मैंने ढक रखा था। अब बस राम झूला आने वाला है, तो यहाँ पे एक आपको अलग ही मार्केट दिखाई देगी। देखिए यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, पर्स वगैरह मिल रहा है, टोपी वोपी मिल रही है, ड्रेसेस मिल जाएंगे, डेकोरेशन के आइटम मिल जाएंगे। ये देखिए शॉपिंग वगैरह करके आप आराम से भगवान का नाम लेते हुए डुबकी मार के, ये देखिए इधर से घाट दिखाई दे रही है, ये दूसरी घाट है। हम उस साइड वाली जो ये राम झूला दिखाई दे रहा है उधर क्रॉस करके उधर वाली घाट पे जाएंगे हम। तो मैं आपको बता रही हूँ बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था। वीडियो में पता नहीं उतना सुंदर लग नहीं रहा है, लेकिन सामने बहुत ज़्यादा सुंदर था। और घाट का पानी मैं आपको बता रही हूँ इतना ठंडा था जैसे कि फ्रिज का पानी हो। चलते चलते हम काफ़ी थक गए थे, काफ़ी एग्जॉस्ट हो गए थे। अभी तो बहुत ज़्यादा चलना था, तो पानी तो पीते पीते थक गए थे। फिर हमने सोचा कि चलो रुक के एक जगह पे चाय पी ली जाए, थोड़ी सी ताकत आएगी, फिर आगे बढ़ते हैं।